नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि H नाम के जातक एवं Z नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो H नाम के जातक एवं Z नाम के जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि H नाम के जातक एवं Z नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, इस नाम के लोगों का स्वभाव एकदम भिन्न होता है। इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन को अपने अपने तरीके से जीने का प्रयास करते हैं, लेकिन मित्रों, इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे के ऊपर में बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं एवं अपने आपसी संबंध के प्रति बहुत ज़्यादा प्रतिबद्ध होते हैं। लेकिन इस नाम के दोनों लोगों की अभिव्यक्ति की भावना एकदम भिन्न होती है एवं इस कारण से इन दोनों को अपने संबंध के शुरुआती समय में परेशानी का सामना, मतभेद का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। मित्रों, Z नाम के जातक अपने जीवन में बहुत ज़्यादा स्थिर होते हैं। इस नाम के जातक स्थायित्व एवं दृढ़ संकल्प का हमेशा अपने जीवन में नेतृत्व करते हैं। लेकिन मित्रों, इस नाम के जातक अपने जीवन में कुछ अहंकारी होते हैं, क्योंकि इस नाम के लोग अपनी प्रतिष्ठा एवं अपनी प्रसिद्धि के बारे में जानने के बाद इनके अंदर अहंकार की भावना बहुत ज़्यादा होती है।
मित्रों, इस नाम के लोगों को अपने जीवन में अकेले रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, लेकिन इस नाम के लोगों को भी दूसरे लोगों के जैसे लोगों की सराहना एवं स्वीकृति की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन यदि H नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा संवेदनशील होता है एवं इस कारण से इस नाम के जातक किसी भी व्यक्ति को अपनी ओर बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा दयालु एवं कल्पनाशील होते हैं एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा धैर्यवान होते हैं एवं इन लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा लचीला होता है। मित्रों, H नाम के जातक एवं Z नाम के जातक इस नाम के लोगों की अच्छाई एवं इनकी बुराई को जानने के बाद यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।